दोस्तों आज हम लोग आप लोग के लेकर आए हैं बैटरी ड्रेन टेस्ट यहाँ बैटरी ड्रेन टेस्ट आपके फेवरेट रियल्मीश प्रो का तो दोस्तों बैटरी डैन टेस्स मेंने कुछ ऐसे हैं कि कुछ एक्लिकेशन को खोलूगा कुछ-कुछ घंटों के लिए और अपनलोग देखेंगे कितनी बैटरी उसकी ड्रेन हो रही है तो फरस्ट यो वारे शॉट है आपको देख सकते हैं आपर हमलोग सब सबसे पहले क्या करने वाले हम लोग यहां पर एक वीडियो रिकॉर्डिंग करने वाले हैं जिसके अंदर आप देख पाएंगे कि वीडियो रिकॉर्डिंग से कितनी बैटरी आपकी ड्रेन होती है फॉर्स्ट हाफन आर के अंदर दोस्तों चली शुरू करते हैं इस वीडियो को फटा फट से और अगर आपने आवीवे तक हमारी चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ्लीज इसको सब बैटरी कितनी जादा ड्रेंग हो जाएगी तो गवल देख सकते हैं आपके आदा कंटा हमारे निकल चुकिए फटावट से देखते हैं बैटरी आपके कितनी है तो आप लोग देख सकते हैं 90 पर संट बैटरी हमारी बची है जिसका मतलब यह कि आप एनर के अंदर आपकी 10 बैटरी ओड़ चुकी है जो की काफी जादा शौकिंग है दोस्तों क्या करने वाले हमने जो वीडियो को रिकॉर्ड किया है उसी वीडियो को हम लोग अगले हादे कंटेक ले चलाने वाले हैं और देखेंगे कि कि कितना वीडियो की वज़े से हमारी जो बैटरी है ड्रेन आ 5% बैटरी आपकी जो है उड़ चुकी है सिर्फ और सिर्फ वीडियो प्लेइंग से दोस्तों आप जो नेक्स टेस्ट है वह हम लोग करने वाले यहां पर यूट्यूब को चलाने वाले हैं वो भी आधे घंटे के लिए और मैं चलाने वाला हूं अपनी एक लेलिस्ट को त आधे आधे घंटा निकल चुका है यूट्यूब प्लेइंग का और अब हम लोग देखते हैं बैटरी कितनी है तो दोस्तों आप लोग देखते हैं आप इस 7% बैटरी जो आपकी ड्रेन आउट हो गई है सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब को चलाने दे वो भी आधे घंटे तोस्तों अब जो नेक्स्ट गेम है वो मैं चलाने वाला हूं प तोस्तों उमीद करता हूं आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही होगी तो अब भी तक आपको यह वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज हमारी इस वीडियो के एक बार लाइक भी दे दे दिजिए तो दोस्तों आपको यहां पर देख सकते हैं यहां पर हमारा एक गंटा कंप्लीट हो गया है हमारी बैटरी जो बची है वो 60% बची है तो 18% बैटरी आपकी जो है ड्रेन हो गी है पबजी तो दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि रियल्मी 6 प्रो का बैटरी ड्रेंग कैसे और कितनी हो जाएगी उभीद कर दोस्तों आपको मैं वीडियो पसंद है तो प्लीज से लाइक कीजिए शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सस्क्राइब भी क प्लीजी